मटर के बहुत ही टेस्टी और फूले फूले पराठे बनाइए बहुत ही इजी तरीके से। मार्केट में मटर आने लगे हैं, इसका पराठा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस सीज़न इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ना आपको सबसे पहले कढ़ाई को गर्म कर लेना है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी यूज कर सकते हैं, पर सरसों तेल में इसका टेस्ट अच्छा आता है। अच्छा सा जब तेल गर्म हो जाए तो आप डाल दीजिए इसमें जीरा आधा चम्मच। जीरे को आपको ना यहाँ पे हल्का सा क्रैकल कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा ब्राउन कलर का हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन। तो यहाँ पे मैंने सात से आठ लहसुन की कलियों को छील के डाल दिया है। और अब हम ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो तीन मैंने हरी मिर्च डाला है और इसको आपको लो फ्लेम पे भूनना है। इसे आप तब तक भूनिए जब तक कि जो लहसुन है अच्छी तरह से पक ना जाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी देर ही भूना है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़ा सा अदरक। लहसुन अदरक का टेस्ट इस पराठे में बहुत बढ़िया आता है, चटपटे से पराठे बनते हैं। अगर आपको ज़्यादा मटर का टेस्ट चाहिए और फ्लेवर आपको नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे अदरक स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब आप इसे अच्छी तरह से भून लीजिए जब तक इसका जो कच्चापन होता है लहसुन अदरक का वो अच्छे से ख़त्म ना हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश मटर। तो यहाँ पे मैंने ना नॉर्मल दो कटोरी मटर लिया हुआ है, फ्रेश मटर लिया हुआ है। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो आप इसे फ्रोजन मटर से भी बना सकते हैं, पर फ्रेश मटर से जब बनाएंगे ना इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो यहाँ पे मैंने इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो मटर हमारे जल्दी से गल जाए तो आप इसमें ऐड कर दीजिए नमक। तो थ्री फोर टीस्पून मैंने यहाँ पे नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डाल सकते हैं। स्टफिंग में ना थोड़ा नमक की जो क्वांटिटी होती है थोड़ी सी ज़्यादा रखिए आप। तो यहाँ पे मिक्स करने के बाद आप इसे ढक के एक से दो मिनट के लिए पकने दीजिए। तो दो मिनट के बाद इसे हम चेक कर लेंगे। गैस की फ्लेम को आप लो मीडियम रखें। यहाँ पे देखिए पानी मटर ने छोड़ दिया है। तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ना आप इसमें ऐड कर दीजिए थोड़े से मसाले। तो मैं यहाँ पे डाल लूँ सब्जी मसाला आधा चम्मच। आप चाहें तो इसकी जगह पे धनिया पाउडर भी नॉर्मल डाल सकते हैं। यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए थोड़ी सी हल्दी, बिल्कुल पिंच भर आपको डालना है। अब मैं इसमें ऐड करूँ छोटी चम्मच से आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल दूँ गरम मसाला। तो बस आप इन चीज़ों को यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे बहुत ही कम मसाले लगते हैं। मटर का जब टेस्ट इस पराठे में आता है तो बहुत बढ़िया लगता है। जब तक ये भूनता है तब तक हम आटा गूंद लेते हैं। गैस के फ्लेम को लो करके आप छोड़ दीजिए। मैंने यहाँ पे ले लिया है थोड़ा सा आटा, तीन कटोरी के लगभग। यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा सॉल्ट और यहाँ पे डाल दीजिए आप एक से डेढ़ चम्मच के लगभग रिफाइंड ऑयल। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तेल डाल के जब हम बनाते हैं ना तो पराठे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप इसमें डाल दीजिए पानी और जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं ना सेम वैसे ही आपको यहाँ पे आटा गूंद लेना है। अच्छे पराठे बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना कि आप आटे को थोड़ा सा सॉफ्ट रखें, टाइट बिल्कुल भी ना रखें। जो भी आप पराठा बनाए ना किसी भी चीज़ का, आपको आटा को सॉफ्ट लगाना है। यहाँ पे देखिए हमारा आटा गूंद के रेडी हो गया है। तो इसे हम ढक के कुछ दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे हम मटर को चेक कर लेते हैं।
यहाँ पे जो हमारा मटर है बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। तो यहाँ पे आप एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब मैं आपको यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ कि मटर हमारे गले कि नहीं। देखिए बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे आप कुछ देर के लिए ना ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए ना तब आप इसे एक मिक्सी जार में निकाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे ना बड़े साइज़ का मिक्सी जार लिया है और यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे से इसे ग्राइंड करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए कुछ दाने आप खड़े भी रख सकते हैं, पर इसे अच्छे से आप ग्राइंड कर लीजिए। अब आप इसमें ऐड कर दीजिए कटा हुआ हरा धनिया, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और इसको आपको स्टफिंग में मिक्स कर लेना है। कुछ भी आपको और ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आपको आटे को इसमें से एक लोई ले लेनी है, बहुत बड़े साइज़ की आपको लोई नहीं लेनी है। और यहाँ पे हम हल्का सा सूखा आटा इसमें लगा देंगे। बीचों बीच में ऐसे होल बना लेंगे जिसके अंदर अपने स्टफिंग को रख सके। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा गीला हो रहा है तो आप इसमें हल्का सा ड्राई आटा लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्टफिंग की क्वांटिटी अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी रख दिया है। इसे अच्छे से हम फील कर देंगे इसके अंदर और ऐसे आपको इसे बंद कर लेना है। सेम जैसे आलू का पराठा बनाते हैं ना, सेम वैसे ही आपको यहाँ पे इसे बना के तैयार कर लेना है। इसके ऊपर हल्का सा आप सूखा आटा डस्ट कर दीजिए ताकि चिपके नहीं। और अब आपको ना हल्के हाथों से बेलन से इसे बेल लेना है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल भी फटते नहीं है अगर आपने आटे सॉफ्ट लगाया होगा तो। तो यहाँ पे देखिए हमने बहुत ही अच्छा पराठा बना के रेडी कर लिया है। बहुत ज़्यादा मोटा और बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं रखना है। मैं दूसरे तरीके से बताती हूँ कि आप कैसे स्टफिंग को भर सकते हैं। तो यहाँ पे लोई ले लेनी है, इसको हल्का सा आपको फैला लेना है। इसके बाद आप इसमें दो चम्मच के लगभग स्टफिंग रख दीजिए। और अब आप चारों तरफ से ना आटे को इकट्ठा कर लीजिए। यहाँ पे आप ऐसे चारों तरफ से पकड़ते हुए इसे एक जगह इकट्ठा कर लेना है। बहुत ही ईजिली हो जाता है ये। और इसे हम ऐसे बंद कर देंगे। अगर आपको लगे कि हाथों में चिपक रहा है तो हल्का सा आप सूखा आटा लगा लीजिए और यहाँ पे एक्स्ट्रा आटा को आप निकाल दीजिए और इसे आप ऐसे बंद कर लीजिए। तो ऐसे भी आप पराठे को स्टफ़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम पराठे बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है ताकि पराठा तवे पे चिपके नहीं। यहाँ पे हम पराठे को डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो मीडियम करके इसे हम कुछ देर के लिए नीचे से अच्छी तरह से सीखने देंगे। इसके बाद आप इसे टर्न कर लीजिए। यहाँ पे ना अब आपको कुछ कुछ देर पे इसे चेक करते रहना है। किनारे का जो साइड है उसको भी आप दबा के अच्छी तरह से पका लिए। तो इसके ऊपर आप घी या रिफाइंड या बटर जो भी आपको पसंद है वो आप यहाँ पे लगा लीजिए। तो यहाँ पे देखिए जैसे आप घी लगाएंगे ना या ऑयल, ये अच्छे से फूलने लगेगा। तो यहाँ पे हम इसे दोनों साइड से अच्छी तरह से टर्न करके इस पर ऑयल लगा देंगे। तो हमारा पराठा बहुत ही अच्छे से फूल गया है। ये कम्प्लीटली नहीं फूलता है क्योंकि यहाँ पे थोड़े से मटर के जो पीसेस होते हैं वो आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अंदर से अच्छे से पक गया है। तो इसे आपको दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है जब तक ये अच्छा सा खस्ता ना हो जाए। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। सेम ही ऐसे आपको सारे पराठे बना के तैयार कर लेना है। तो इस पराठे को आप तो ऐसे भी खा सकते हैं चाय के साथ, या चाहे तो आप अचार के साथ, या फिर आप चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you, bye bye.